इनको जनता के मुद्दे से कोई मतलब नहीं है। पूरी तरह से माननीय नीतीश कुमार जी कुर्सी के लालच में कभी यहाँ कभी वहाँ, इतने फ्रस्ट्रेशन में है ये, इतने घबराए हुए हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव जी के लोकप्रियता जो नौजवानों, युवाओं और बेरोजगारों के बीच इस Bihar में बढ़ी है, इससे पूरी तरह से बेचैन हो गए। हमारा विचारधारा मजबूत है, हमारी लड़ाई एक ही है कि इस देश के संविधान की रक्षा हम करें, इस लोकतंत्र की रक्षा हम करें और कैसे Bihar और देश से भाजपा का को ख़त्म करें। हम लोग निश्चित रूप से पार्टी में ऑलरेडी हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, नहीं निश्चित तौर पे है।
पार्टी में है।
हम तमाम ऐसे निषाद भाइयों को कहना चाहते हैं कि माननीय लालू प्रसाद यादव जी जब Bihar के मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने जलकल टैक्स को माफ़ करने का काम किया था। यानी राष्ट्रीय जनता दल सहनी परिवार के साथ है।
नमस्कार, स्वागत आपका Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ संजीव सिंह। देखिए, पिछले 28 जनवरी को ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महागठबंधन का साथ छोड़ करके एनडीए में शामिल हो गए और नौवीं बार मुख्यमंत्री पद का शपथ ले लिए। लेकिन तकरीबन डेढ़ महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ है। कहा जा रहा था कि आज मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता था शाम पाँच बजे, लेकिन अब वो भी टल गया है। बार बार ऐसा क्यों हो रहा है, तमाम मुद्दे पर आइए हम बात करते हैं। हमारे साथ बात करने के लिए rjd से विधायक सब प्रधान महासचिव है ranvijay sahu जी। क्या कहेंगे, डेढ़ महीने से ऊपर हो गए लेकिन अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ है।
देखिए, इनको जनता के मुद्दे से कोई मतलब नहीं है। पूरी तरह से माननीय नीतीश कुमार जी कुर्सी के लालच में कभी यहाँ कभी वहाँ पूरी तरह से Bihar को बदनाम कर चुके हैं। नीतीश कुमार नाम है ऐसा जो कोई माँ बाप अपने बच्चों को रखेगा नहीं, तो इनको तो जनता से कुछ लेना देना है नहीं। ये तो जुमलेबाज जो नौजवानों को, युवाओं को, हमारे बेरोजगारों को, किसानों को सिर्फ ठगने का काम करते हैं। तो आज इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है कि Bihar आगे बढ़े। इसी प्रकार से आज दो महीना से के आसपास हो चुका है, मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो रहा है। आपस में सब सिर्फ फोटोवल कर रहे हैं, माथा फोटोवल कर रहे हैं जो गांव में होता है। तो हमें लगता है कि Bihar की जनता देख रही है और Bihar की जनता को एक ही आशा है, वो आशा है माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी। इतनी आस्था है, इतनी लगन।
आप कह रहे हैं कि विकास नहीं हो रहा है, लेकिन नीतीश कुमार या जेडीयू की तरफ से बाहर जगह जगह पोस्टर लगाए जा रहे हैं कि रोजगार मतलब नीतीश कुमार, विकास पुरुष मतलब नीतीश कुमार, जेडीयू के लोग कह रहे हैं।
ये देखिए, इतने फ्रस्ट्रेशन में है ये, इतने घबराए हुए हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव जी के लोकप्रियता जो नौजवानों, युवाओं और बेरोजगारों के बीच इस Bihar में बढ़ी है, इससे पूरी तरह से बेचैन हो गए। आखिर जदयू इतने दिनों से पोस्टर क्यों नहीं लगा रही थी?
अगर ये दावा कर रहे हैं कि हमने नौकरी दी, हमने काम किया, तो इसका प्रचार पहले से क्यों कर रहे थे? तो कहीं ना कहीं तेजस्वी प्रसाद यादव ने जो लकीर खींच दी और इतनी बड़ी लकीर खींच दी इस Bihar में, हमें लगता है उस लकीर को कोई पार नहीं कर सकता है। तो एक बड़ा एवोल्यूशन Bihar में हुआ, जहां Bihar नफरत के लिए, जहां Bihar में मुद्दों की बात नहीं थी, उस Bihar को ट्रैक पर लाने का काम किया। आज तमाम नौजवानों के आंखों में एक आशा है, एक विश्वास है। यानी हम कह सकते हैं Bihar में तेजस्वी प्रसाद यादव जी एक प्रतीक बन चुके हैं, विचारधारा बन चुके हैं, विश्वास बन चुके हैं। और उसी विश्वास का क्रांति हुआ कि Bihar में आज़ाद हिंदुस्तान के बाद पहली बार गांधी मैदान में लाखों नौजवान अपने साधन से आए और इनकलाब और क्रांति करके गए कि तेजस्वी प्रसाद यादव तुम आगे बढ़ो, Bihar का नौजवान तुम्हारे साथ। अब इसको कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि इसमें विजन है, एक में एक बड़ा विचारधारा है और इसको कोई जिसमें प्रतिभा होता है, जिसमें टैलेंट होता है, उसको कोई रोक नहीं पाता है।
लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कहा जा रहा है कि एनडीए में जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है लगभग लगभग तय हो चुका है, अब कभी भी ऐलान हो सकता है। लेकिन इंडी अलायंस की जहाँ तक बात है, कहा जा रहा है कि अभी पेच फंसा हुआ है, कांग्रेस की तरफ से पंद्रह सीट का डिमांड किया जा रहा है, बात नहीं बन रही है, क्या कुछ मसला है इस पर, क्या सच्चाई?
देखिए, हमारा विचारधारा मजबूत है। हमारी लड़ाई एक ही है कि इस देश के संविधान की रक्षा हम करें, इस लोकतंत्र की रक्षा हम करें और कैसे Bihar और देश से भाजपा का को ख़त्म करें, जो इनका तुगलकी फरमान है, जो इनकी हिटलरशाही है, जो विरोधियों के यहाँ सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी का डर दिखाती है। तो तमाम ऐसे मुद्दे पर हम सब एक हैं और हमारा विचारधारा भी एक है और सीट शेयरिंग पर कहीं हमारा कोई कंफ्यूजन नहीं है। ऑल इज वेल.
मतलब जो भी इंडिया अलायंस में Bihar में जो भी घटक दल है, कितनी जल्दी सब लोग रेडी हो जाएंगे, सीट शेयरिंग का कितनी जल्दी अपडेट सामने आ जाएगा सबके सामने?
बहुत जल्द आपके सामने में आपको पता चल जाएगा, आपको बता दिया जाएगा।
सब लोग सब लोग की सहमति लगभग बन चुकी क्या?
निश्चित तौर पे हमारे जो माननीय नेता है तेजस्वी प्रसाद यादव जी, लालू जी हैं, लगातार राहुल गांधी जी के संपर्क में है, लगातार जो माले के बड़े नेता हैं उनके संपर्क में है, जो सीपीआई के नेता है, सीपीएम के नेता है, आईएम के नेता है, तमाम लोगों से संपर्क में है। हमें लगता है कोई कंफ्यूजन नहीं है, सारे लोगों का दिशा एक ही है कि भाजपा से Bihar और देश को कैसे ख़त्म किया जाए।
एमआईएम की तरफ से कहा जा रहा है कि Bihar में ग्यारह लोकसभा सीट पे जो है उनके उम्मीदवार उतारे जाएंगे, कितनी असर होगी इससे?
देखिए, जनता सुनने वाली नहीं है। आप बताइए, एक तरफ जो देश को जलाना चाहती है, देश को तोड़ना चाहती है, संविधान, भाजपा, एनडीए, तो, तो ये लोग जो है अगर उम्मीदवार देते हैं, हमें लगता है कि यहाँ की जनता सुनने वाली नहीं है।
कौन देश को जलाना चाहता है? एमआईएम के बारे में बोले ग्यारह सीट जो
पूरी तरह से लालू प्रसाद यादव जी का जो एक सामाजिक न्याय है उससे लोग हट नहीं सकते हैं। यहाँ मुद्दे हैं कि जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी और भाजपा की सरकार अब मोदी की गारंटी लेके निकल रही है, आगे आगे संविधान बदला जाएगा, तो जो भी सेकुलर लोग हैं सबका विचारधारा एक है, कोई इसको बांट नहीं सकता है।
आप कह रहे हैं बांट नहीं सकते, लेकिन पिछली बार M I M I am जो है पाँच सीट विधानसभा चुनाव में पाँच सीट पे जीत दर्ज की थी, कहीं ना कहीं असर तो दिखा। क्या लोकसभा चुनाव में भी इस तरह कुछ होगी क्या?
हमें लगता है कि लोकसभा में इसका कोई डर नहीं है। पूरी तरह से जो भी हमारे माइनॉरिटी भाई हैं पूरी तरह से एकजुट है। माननीय लालू प्रसाद यादव जी, माननीय अब्दुल बारी सिद्दीकी साहब को उन्होंने सम्मानित किया, Bihar विधानसभा भेजने का काम, परिषद भेजने का काम किया, सैयद अली साहब को भेजने का काम किया। तो हमें लगता है कि Bihar ही ऐसा स्टेट है जहां आडवाणी जी को श्री लालू प्रसाद यादव ने जब कमंडल लेके निकले थे देश में नफरत फैलाने के लिए, देश को जलाने के लिए निकले थे, तो समस्तीपुर में उनको गिरफ्तार करने का काम किया था। अल्पसंख्यक भाई इस चीज़ को कभी भूल नहीं सकते।
आप लोग हमेशा से कहते रहे कि अल्पसंख्यक समाज के लोग आप लोग के साथ हैं, लेकिन अब हिना साहब जो है वो भी ऐलान कर दिए कि सिवान से जो है वो या उनके जो बेटे हैं वो चुनाव लड़ेंगे, तैयारी भी शुरू कर दी है। तो क्या लग रहा है इस बार अल्पसंख्यक समाज के लोग आपके साथ कितने रहेंगे?
पूरी तरह से रहेंगे, हंड्रेड परसेंट रहेंगे। पूरे Bihar में तमाम अल्पसंख्यक समाज के लोग एकजुट होकर राष्ट्रीय जनता दल और महागठबंधन परिवार के साथ हैं। शहाबुद्दीन साहब बड़े नेता रहे इस पार्टी के, कोई इनकार नहीं किया सकता है। और उनका भी जो विचारधारा है, सारे लोगों का विचारधारा एक है कि इस देश से भाजपा का खात्मा हो, इस Bihar से भाजपा का खात्मा हो, देश सुरक्षित रहेगा। जब भाजपा की सरकार नहीं रहेगी तभी सुरक्षित रहेगा।
क्या उम्मीद है कि हिना साहब को rjd या इंडिया अलायंस तरफ से एक टिकट मिल सकता है?
हम लोग निश्चित रूप से पार्टी में ऑलरेडी हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, नहीं, निश्चित तौर पे है।
पार्टी में है जी।
और हमें लगता है कि उनका जो विचारधारा है, जो सामाजिक न्याय का विचारधारा है, वही विचारधारा तो तमाम दल का है, ये कोई इशू नहीं है।
चलिए लास्ट सवाल है मुकेश सहनी को लेकर के। मुकेश सहनी अभी कहीं नहीं गए हैं, वो निषाद आरक्षण की बार बार बात कर रहे हैं कि हमारा हमारा जो मांग है निषाद आरक्षण की, जो भी बात करेंगे हम उनके साथ रहेंगे। आप लोग निषाद आरक्षण देंगे या मुकेश सहनी को अपनी तरफ लाना चाहेंगे?
देखिए, हम तमाम ऐसे निषाद भाइयों को कहना चाहते हैं कि माननीय लालू प्रसाद यादव जी जब Bihar के मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने जलकल टैक्स को माफ़ करने का काम किया था। यानी राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन परिवार सहनी परिवार के साथ है। युवा सहनी का पार्क बनवाने का काम किया मुजफ्फरपुर में, कई ऐसे काम उन्होंने किए, कई लोगों को विधानसभा राज्यसभा भेजने का काम किया। इसलिए सहनी समाज सामाजिक न्याय के साथ है। मुकेश सहनी तो राजनीति में बार्गेनिंग करने का काम करते हैं। तो हमें लगता है कि पूरी तरह से उनका समाज एकजुट होकर राष्ट्रीय जनता दल के साथ है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ बात कर रहे थे rjd के विधायक सह प्रधान महासचिव ranvijay sahu जी। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि हिना साहब जो है वो हमारी पार्टी से ही जुड़ी हुई है और उनकी विचारधारा है मिलती जुलती है और संभावना है, यानी कहीं ना कहीं इशारे इशारे में कह दिया है कि अभी भी संभावना है कि हिना साहब को टिकट मिल सकता है। तो देखने वाली बात होगी कि लोकसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक है, ऐसे में हिना साहब जो है वो निर्दलीय लड़ती है, इंडिया अलायंस गठबंधन के साथ लड़ती है, साथ ही साथ मुकेश सहनी जो है वो rjd के साथ आते हैं, इंडिया अलायंस के साथ आते हैं या एनडीए में जाते हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।